तो दोस्तों आपने गलती से अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप से कोई भी फाइल है उनको डिलीट कर दिया है और रिसाइकल बिन से भी डिलीट कर दिया है, तो दोस्तों आप उनको रिकवर कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, भले ही आपका रिसाइकल बिन में भी डेटा नहीं है फिर भी आप रिकवर कर सकते हो। कैसे करना है मैं पूरा प्रोसेस यहाँ पर लाइव करके दिखाने वाला हूँ और एक सॉफ्टवेयर की मदद से आप अपना पूरा डेटा रिकवर कर सकते हो दोस्तों। जी हाँ, तो दोस्तों आपके केस में ये वाली ट्रिक अगर वर्क नहीं करती, आपका डेटा रिकवर नहीं होता है, तो दोस्तों और भी वीडियोस मैंने डेटा रिकवरी के बनाए हुए, वो देखकर शायद आपका काम हो सकता है दोस्तों। ठीक है, तो आपको वो भी वीडियोस देख लेने चाहिए अगर, अगर ये वाली ट्रिक वर्क नहीं करती है दोस्तों। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन अगर आप पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को जरूर क्लिक करें ऐसे टेक्निकल वीडियोस देखने के लिए। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं।
तो दोस्तों मैंने यहाँ पर अपने कंप्यूटर की जो स्क्रीन है उनको ओपन कर दिया है। अभी दोस्तों सबसे पहले मुझे यहाँ पर कोई भी फाइल को डिलीट करके दिखाना है, तो मैं यहाँ पर अपने कोई भी एक ड्राइव में चला जाता हूँ, यहाँ से कोई भी एक फोल्डर को मैं डिलीट कर देता हूँ। तो मैं यहाँ पर जी ड्राइव में जाता हूँ, यहाँ पर जो देखो ये ए ए ए वाला फोल्डर है, तो मैंने चार पांच बार ये वाला ये लिखा हुआ है यहाँ पर फोल्डर में, तो मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। ओके दोस्तों, डिलीट कर दिया है मैंने फोल्डर को। लेकिन अगर आप सोच रहे हो कि ये तो आपने डिलीट कर दिया लेकिन रिसाइकल बिन में तो है ये फोल्डर, तो रिसाइकल बिन भी हम यहाँ पर एम्प्टी कर देते हैं। ठीक है, ओके यस पे क्लिक करना है। मैं आपको दिखा देता हूँ कि रिसाइकल बिन में भी अब कुछ नहीं है, डेटा परमानेंटली डिलीट हो चुका है, हमारा फोल्डर डिलीट हो चुका है। अभी दोस्तों क्या करना है, क्रोम में जाना है, इस वाली वेबसाइट पर आना है। ठीक है, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप यहाँ पर उस पर क्लिक करके सीधा यहाँ पर आ सकते हो दोस्तों। तो देखो बिल्कुल फ्री Data Recovery software है, आप यहाँ पर दो जी बी तक का डेटा है उनको रिकवर कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, टू जी बी डेटा आप आसानी से रिकवर कर सकते हो यहाँ से। यहाँ पर आप क्या-क्या रिकवर कर सकते हो तो उसके बारे में भी डिटेल में बताया है कि यहाँ पर restore deleted file, recycle bin से भी डिलीट हुए तो आप रिकवर कर सकते हो। और यहाँ पर आप अपने डॉक्यूमेंट, पिक्चर्स, वीडियोस, ईमेल और अदर फाइल्स भी रिकवर कर सकते हो दोस्तों। अगर आपका जो डेटा है वो लॉस्ट चुका, लॉस्ट हो चुका है, फॉर्मेट किया आपने तो वो भी आप रिकवर कर सकते हो। क्रैश हो चुका है तो वो भी कर सकते हो, करप्ट हो चुका है तो उनको भी आप रिकवर कर सकते हो बहुत ही आसानी से। ठीक है, अभी क्या करना है, यहाँ पर फ्री डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, डाउनलोड का पाथ सिलेक्ट करना है जहाँ पर आप डाउनलोड करना चाहते हो, सेव पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों एक ई एक्स ई है वो डाउनलोड हो जाएगा, तुरंत ही डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद क्या करना है, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ इस तरह से इंटरफेस आपको शो होगा। इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करना है। जैसे इंस्टॉल पे क्लिक करोगे तो अभी ये पहले डाउनलोड होगा, ठीक है, तुरंत ही डाउनलोड हो जाएगा दोस्तों। डाउनलोड होने के बाद इंस्टॉलेशन का जो प्रोसेस है वो भी स्टार्ट हो जाएगा। तब तो आपको क्या करना है, वेट कर लेना है। इंस्टॉलेशन में थोड़ा टाइम लेगा, दो या तीन मिनट लगेगा इंस्टॉलेशन में। जैसे इंस्टॉलेशन हो जाता है कुछ इस तरह से कैसे आपको उनका पाथ है वो शो होगा, मतलब कि इंटरफेस शो होगा। तो दोस्तों अब क्या करना है, तो अभी हमें यहाँ पर ड्राइव शो हो रही है, तो जिस ड्राइव से हमारा डेटा हमने डिलीट किया था वो ड्राइव सिलेक्ट करनी है। तो हमारा जी ड्राइव है, तो यहाँ पर क्या करना है, सॉफ्टवेयर में आना है और यहाँ पर हमें जी ड्राइव को सिर्फ सिलेक्ट करना है। जैसे हम यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर क्लिक करेंगे तो जो डेटा है रिकवरी वो स्कैनिंग स्टार्ट हो जाएगा। मतलब कि यहाँ पर स्कैनिंग होने लगा है दोस्तों। जितनी भी फाइल्स है या फिर फोल्डर्स है या फिर डॉक्यूमेंट्स है, जो भी डिलीट हुआ है इस ड्राइव से, वो सारा डेटा हमें भी यहाँ पर शो करेगा। तो यहाँ पर क्या करना है, हमें वेट कर लेना है जब तक हमारा फोल्डर हमें शो नहीं होता दोस्तों। तो दोस्तों देखो हमारा फोल्डर है वो यहाँ पर आ चुका है। जो दूसरा नंबर वाला फोल्डर है वो हमारा जो हमने डिलीट किया हुआ था। तो अभी क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर वो फोल्डर है उनको सिलेक्ट करना है हमें रिकवर करने के लिए। तो यहाँ पर क्लिक करना है रिकवर करने के लिए। अभी दोस्तों नीचे हमें रिकवर वाला एक ऑप्शन मिल जाएगा। तो और यहाँ पर देखो कितने एमबी का फोल्डर है वो भी शो होगा। तो हम रिकवर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको जहाँ से डिलीट किया वो पाथ नहीं सिलेक्ट करना है, कोई भी और पाथ सिलेक्ट करके सेव पे क्लिक कर देना है। ओके, तो दोस्तों यहाँ पर देखो जैसे आप सेव करोगे तो यहाँ पर फोल्डर क्रिएट हो जाएगा। हमने इसको एफ ड्राइव में यहाँ पर देखो एफ ड्राइव सिलेक्ट किया था, तो यहाँ पर रिकवर्ड वाला फोल्डर एक बन चुका है, इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर हम न्यू पे क्लिक करेंगे और देखो फोल्डर यहाँ पर आ चुका है दोस्तों। तो जो हमारा डिलीटेड डेटा था वो हमें मिल चुका है दोस्तों। तो इस तरीके से आप आसानी से अपना डेटा है वो रिकवर कर सकते हो दोस्तों। दोस्तों बहुत ही ईजी सॉफ्टवेयर है, टू जी बी तक का डेटा आप फ्री में रिकवर कर सकते हो। अगर इनसे ज़्यादा है तो आपको परचेज़ करना होगा ये सॉफ्टवेयर, अदरवाइज़ आप आसानी से ये सॉफ्टवेयर यूज़ करके डेटा रिकवर कर सकते हो दोस्तों। दोस्तों मैंने और भी वीडियोस बनाए हुए हैं Data Recovery के, विदाउट सॉफ्टवेयर भी आप कर सकते हो, विद सॉफ्टवेयर भी कर सकते हो दोस्तों। तो अगर आपका काम इस वीडियो से नहीं होता है तो दूसरे वीडियोस देखकर भी आप अपना डेटा रिकवर कर सकते हो। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much for watching.